हेलो दोस्तों, I am नवीन, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel basic maths on tips में। और इस वीडियो में मैं करने वाला हूँ class tenth chapter quadratic equation का एक सम जो कि सीबीएसई पेपर 2020 दिल्ली बोर्ड में पूछा था। तो चलिए शुरू करते हैं। तो देखिए सम में हमें दिया है, if the quadratic equation 3x² square minus four x plus k equal to zero has equal roots then the value of k will be. तो हमें यहाँ पे चार ऑप्शन गिवन है। हमें यहाँ पर एक quadratic equation गिवन है और ये भी बताया है कि इसके इक्वल roots हैं। तो हमें k की वैल्यू को निकालना है यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ जो मुझे यहाँ इक्वेशन गिवन है। तो ये है three x square minus four x plus k. अब देखिए इसमें मैं ए, बी और सी की वैल्यू को लिख लेता हूँ। तो एक्स स्क्वायर का कॉफिशिएंट जो है वो ए होगा मेरा, जो कि थ्री है, और एक्स का कॉफिशिएंट बी होगा जो कि माइनस फोर है, और सी यहाँ पर है के के इक्वल। तो देखिए जैसे कि आप जानते हैं कि quadratic equation के अगर इक्वल roots होते हैं तो d जीरो के इक्वल होता है। तो मैं यहाँ पर लिख लेता हूँ कि यहाँ पर d जो है वो जीरो के इक्वल है, क्योंकि इस इक्वेशन के इक्वल roots हैं, और d जो है वो इक्वल होता है b square minus four a c के। तो मैं ये कह सकता हूँ कि b square minus four a c यहाँ पर जीरो के इक्वल है। अब देखिए यहाँ पर हम वैल्यूज़ को पुट करेंगे। बी, बी है मेरा माइनस फोर, तो मैं यहाँ माइनस फोर पुट करूँगा, माइनस फोर मल्टीप्लाई ए जो है वो थ्री है, वो यहाँ थ्री लिखेंगे, और सी यहाँ पर के है, तो ये पूरा जीरो के इक्वल है। और इस इक्वेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं तो हमें के की वैल्यू मिल जाएगी। देखिए minus four into minus four यहाँ हो जाता है सिक्सटीन के इक्वल, फिर माइनस और फोर थ्री जा ट्वेल्व, तो यहाँ पर minus twelve k equal to zero. Sixteen को हम राइट में ले जाते हैं तो minus twelve k equal to zero minus sixteen, और यहाँ पर माइनस सिक्सटीन आ जाता है माइनस ट्वेल्व के। इस माइनस से ये माइनस जो है वो कैंसिल हो जाएगा। तो अब हम इसको अपॉन में ले आएंगे ट्वेल्व को सिक्सटीन के, तो सिक्सटीन अपॉन ट्वेल्व, इसको हम रिड्यूस कर लेते हैं। तो यहाँ टू एट जा सिक्सटीन और टू सिक्स जा ट्वेल्व, और रिड्यूस होगा ये तो टू फोर जा एट, टू थ्री जा सिक्स। तो इसको हम कह सकते हैं तो के जो है यहाँ पर फोर अपॉन थ्री के इक्वल आ गया है। तो अगर हम यहाँ ऑप्शन में चेक करें तो देखिए यहाँ पर हम देख पा रहे हैं कि ए ऑप्शन बिल्कुल राइट है। तो मैं आशा करता हूँ कि आपको ये सम समझ में आया होगा। इसी तरह के बहुत से सम्स क्लास टेंथ के लिए पहले से अपलोड हैं, आप उन्हें देख सकते हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और नए सम के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।